हे गाईज दिस इस दिख्षार जुही वेलकम टू माई चैनल इजी टू लर्न गाईज आज के इस वीडियो में हम MSC फर्स सेमेस्टर के जूलोजी के पेपर फस्ट के बारे में बात करेंगे गाईज जो जूलोजी का फस्ट पेपर है वो नौन कॉल डेटा है गाईज जो पेपर होता है वो तीन घंटे का होता है और इसकी जो मैक्समम मार्किंग होती है वो हंडेड नमबर की होती है गाईज इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है की सीरियल वाइज आंसर देने चाहिए गाईज यह जो पेपर होता है वो सेक्सट ए और सेक्सन बी और सेक्सन सी तीन पार्ट्स में डिवाइड़ ओता है सेक्षन ए में एक ही question है और आठ सब questions है प्रतेक के लिए 100 words की limit दी हुई है और प्रतेक question 5 नमबर कैरी करता है गाइज ये सारे question करने important होते हैं next time section B देख लेते हैं इसमें note दिया हुआ है कि total तो 4 questions है पर उसमें से मैं सिर्फ और सिर्फ दो questions करने होते हैं और प्रतेक questions के लिए word limit 300 words की होती है और प्रतेक questions 10 marks कैरी करते हैं इनमें से सिर्फ और सिर्फ दो questions करने हैं second है explain briefly mood of nutrition in protozoa third है describe skeleton in responses fourth है explain adoptive radiation in polycats fifth है write salt notes on the following जिसमें A है metagenesis B है metameric segmentation तो guys next अब हम देखते हैं section C जो की है long answer type questions इसमें note दिया हुए guys की total four questions है पर उसमें से दो ही questions करने हैं और प्रतेक questions 600 words की word limit रखते हैं और 20 marks प्रतेक के लिए हैं guys last वाले में four questions हैं पर उसमें से सिर्फ और सिर्फ दो ही करने हैं 6th है explain evolution of parasitism 7th है describe mouth parts of insects and mood of feeding 8th है explain concept of insect pest management 9th है write sword notes on any two of the following जिसमें A है conjugation in protozoa B है polymorphism C है affinities of echinodermata D है role of hormone in metamorphosis of insects guys इन में से सिर्फ दो ही करने हैं और guys according to me जो ये part wise questions रहते हैं इने करना better होता है क्योंकि इन में marks ज़्यादा मिलते हैं तो guys आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please guys वीडियो को share करें और साथ ही साथ चैनल को subscribe करना ना भूले Thank you